Hello students, welcome to KRK Law Classes. मेरा नाम है काशिफ खान और मैं आज आपके साथ Muslim Law का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है डिस्कस करने वाला हूं, जो कि है राइट ऑफ प्रिएम्पशन। सो ये राइट कैसे एक्सरसाइज होता है, क्या इसका कंसेप्ट है, उसको हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। साथ ही साथ ये भी जानेंगे कि कौन-कौन सी पार्टीज़ हैं, कौन-कौन से क्लासेस ऑफ पर्सन हैं जो इस राइट को क्लेम कर सकते हैं, इस राइट की क्या constitutional validity है और कौन-कौन से इंपॉर्टेंट केसेस हैं जो सुप्रीम कोर्ट ने डिसाइड किए हैं इस राइट के रिगार्ड में। सो, इन सारी चीज़ों को हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं, तो वीडियो में आखिरी तक बने रहिए। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आने वाली सारी इंपॉर्टेंट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलती रहे। तो चलिए आप वीडियो को शुरू करते हैं। सो राइट ऑफ प्रिएम्पशन क्या होता है, सबसे पहले इसको समझते हैं। राइट ऑफ प्रिएम्पशन जो है एक तरह का प्रेफरेंशियल राइट होता है जो एक ऑनर ऑफ प्रॉपर्टी को दिया जाता है कि वो किसी और प्रॉपर्टी को जो उसकी प्रॉपर्टी से एडजेसेंट है, मतलब कि कोई ऐसा लैंड, कोई ऐसा हाउस जो उसकी प्रॉपर्टी के बराबर में है, उसको वो रीपर्चेज करे उस पर्सन से जिसको वो प्रॉपर्टी सेल की गई हो। तो ये राइट ऑफ प्रिएम्पशन या सुफा का मतलब होता है कंजंक्शन दैट इज एडजेसेंट, मतलब कि आपकी प्रॉपर्टी से जो सटी प्रॉपर्टी है, आपकी प्रॉपर्टी के बगल में जो प्रॉपर्टी है, वो अगर प्रॉपर्टी किसी स्ट्रेंजर को, किसी थर्ड पर्सन को सेल होती है तो उसको दोबारा से परचेस करने का राइट जो है वो राइट ऑफ प्रिएम्पशन कहलाता है। एंग्लो मोहम्मडन टर्म में इसको एक मतलब दिया गया है जिसका मतलब होता है एडिंग। सो, अपनी प्रॉपर्टी में दूसरी प्रॉपर्टी को ऐड करना एक तरह से राइट ऑफ प्रिएम्पशन होता है। अब राइट ऑफ प्रिएम्पशन का जो origin है हम प्रॉफिट मोहम्मद की सेइंग से जो है हम देख सकते हैं। उन्होंने कहा था the right of shufa hold in a partner who has not divided off and taken separately his share. अगर कोई पार्टनर है उसने अपनी प्रॉपर्टी में अपना शेयर डिवाइड नहीं किया है, अपना शेयर सेपरेट नहीं किया है, तो उसका राइट होता है उस प्रॉपर्टी में। दूसरा है नेबर का राइट होता है, किसी भी हाउस का कोई अगर नेबर है, किसी भी लैंड का कोई नेबर है, तो उसका सुपीरियर राइट होता है उस लैंड पे जो उसके बगल में है। और अगर वो नहीं है तो जो सेलर होता है उसका ये ड्यूटी है कि वो उसके रिटर्न, मतलब कि उसके वापस आने का वेट करे। लेकिन यहाँ पे सबसे बड़ी कंडीशन ये है कि वहाँ पे वो उस प्रॉपर्टी का जो रोड है, उसका जो रेसिडेंट है, उसको बराबर होल्ड करे। यहाँ पे एक और चीज़ कही गई कि राइट ऑफ नेबर का जो राइट है वो सुपीरियर होता है स्ट्रेंजर से, जो कि प्रॉपर्टी उसके एडजेसेंट में है। मतलब कि जो नेबर का राइट होता है स्ट्रेंजर के ऊपर ज़्यादा होता है अगर कोई एडजेसेंट प्रॉपर्टी सेल हो रही है तो। मुल्ला ने इसका इस तरीके से डेफिनेशन दिया है कि that the right of shufa और pre-emption is the right which the owner of an immovable property possess to acquire by purchase another immovable property which has been sold to another person. कोई ऐसी प्रॉपर्टी जो किसी और को सेल कर दी गई है, उस प्रॉपर्टी को दोबारा से परचेस करने का राइट जो होता है एक इमूवेबल प्रॉपर्टी के ऑनर का होता है।
और ये प्रॉपर्टी वो उसी टर्म्स एंड कंडीशन पे खरीदेगा जिस टर्म्स एंड कंडीशन पे उस प्रॉपर्टी को सेल किया गया है। सेम डिफिनेशन जो है जस्टिस महमूद ने गोविंद दयाल वर्सेस इनायतुल्ला के केस में हेल्ड किया था। अब जो मेन कैरेक्टरिस्टिक्स हैं इस राइट ऑफ Pre-Emption के, उसकी बात करते हैं। तो जो पहला कैरेक्टरिस्टिक्स है वो ये है कि Pre-Emption का राइट जो है वो ऑनर को ये राइट देता है कि अगर वो इमूवेबल प्रॉपर्टी परचेज करता है तो वो दूसरी जो इमूवेबल प्रॉपर्टी है जो उसकी नहीं है वो उसको परचेज कर सकता है। दूसरा ये है कि ये राइट जो है वो सब्सटीट्यूशन का भी राइट देता है बायर को, कि मतलब कि जो नेबर है वो जो है किसी अपने नेबर की प्रॉपर्टी को परचेज करे उस बंदे से जिसको वो प्रॉपर्टी सेल कर दी गई है। मतलब कि अगर किसी स्ट्रेंजर को प्रॉपर्टी सेल कर दी गई है तो वो उससे वो रीपर्चेज कर सकता है। तीसरा है कि वो ऑब्टेन कर सकता है उस प्रॉपर्टी का पोजीशन उसी टर्म्स एंड कंडीशन पे जिस टर्म्स एंड कंडीशन पे उस प्रॉपर्टी को सेल किया गया है। और आखिरी है ये इंजॉयमेंट ऑफ प्रॉपर्टी का राइट देता है, मतलब कि आपके पास कुछ प्रॉपर्टी है उसको आप एक्सटेंड कर सकते हैं, इसको आप बढ़ा सकते हैं आप दूसरे की प्रॉपर्टी परचेज करके। तो यहाँ पे जो है वो कंडीशन है जो थ्री डिमांड है राइट ऑफ Pre-Emption की, उसको भी समझ लेते हैं। जो पहली डिमांड है उसको कहते हैं तलब ए मुवासिबात, जिसका मतलब होता है कि जो पर्सन है जिसको प्रॉपर्टी खरीदनी है वो सबसे पहले डिमांड करेगा परचेस करने का उस प्रॉपर्टी को उसी कॉस्ट में जिस कॉस्ट में उसको बेचा गया है। दूसरा, वो फिर से फर्स्ट डिमांड के बाद सेकंड डिमांड करेगा और ये डिमांड वो है वो विटनेस के प्रेजेंस में करेगा। उसके बाद आता है आपका थर्ड डिमांड। थर्ड डिमांड होता है तलबे तमलीक। तमलीक इसमें यहाँ पे ये होता है कि जब दो डिमांड के बाद जो है रीसोल नहीं की जाती है प्रॉपर्टी, प्रॉपर्टी उसको नहीं दी जाती है, तब वो कोर्ट के पास जाएगा, कोर्ट में सूट फाइल करेगा और कहे कि हमारा जो राइट ऑफ Pre-Emption है उसको इन्फोर्स किया जाए, और ये जो सूट है वो विद इन वन ईयर फाइल करेगा जब प्रॉपर्टी सेल कर दी गई है तो। अब बात करते हैं पार्टीज़ की। तो राइट ऑफ Pre-Emption के लिए तीन पार्टीज़ होते हैं। पहला होता है सेलर, मतलब कि जो ऑनर होता है प्रॉपर्टी का और जिसने प्रॉपर्टी सेल करी हो। दूसरा होता है परचेजर, जो कि स्ट्रेंजर होता है जिसने प्रॉपर्टी बाई की हो। और तीसरा होता है प्रियम्प्टर, मतलब कि जो नेबरर होता है, जो को शेयरर होता है उस प्रॉपर्टी का, मतलब कि जो प्रॉपर्टी सेल हुई है उसके बगल में उसका या तो मकान है या उस प्रॉपर्टी के साथ उसका शेयर है। मतलब तो यहाँ पे ये तीन लोग होते हैं। और यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि तीनों पर्सन जो है वो मुस्लिम होने चाहिए। यहाँ पे जो परचेजर होता है वो अगर नॉन मुस्लिम होगा तो यहाँ पे कलकत्ता हाई कोर्ट और इलाहाबाद हाई कोर्ट का अलग-अलग ओपिनियन है। इलाहाबाद हाई कोर्ट का ये कहना है कि अगर, अ, जो परचेजर है वो नॉन मुस्लिम है तो Pre-Emption जो है अप्लाई होगा, लेकिन कलकत्ता हाई कोर्ट का कहना है कि अगर जो परचेजर है वो नॉन मुस्लिम है तो वहाँ पे जो है राइट ऑफ Pre-Emption आप एक्सरसाइज नहीं कर सकते। अब बात करते हैं क्लासेस ऑफ पर्सन की, हु कैन क्लेम। सो कौन-कौन से पर्सन जो है वो राइट ऑफ Pre-Emption क्लेम कर सकते हैं। तो पहला है शफ़ी शारिक जो होता है को शेयरर, फिर दूसरा आता है शफ़ी खालिद जो होता है जो पर्सन जो कि इम्यूनिटी रखते हैं या अपेंडेज रखते हैं, और तीसरा होता है शफ़ी जार जो कि नेबरर में आते हैं। तो को शेयरर मतलब कि दो लोग प्रॉपर्टी ऑन कर रहे हों तो यहाँ पर जो है वो उनको को शेयरर कहा जाएगा। और उसमें अगर एक बंदा प्रॉपर्टी बेच रहा है तो दूसरा बंदे का पहले राइट आता है कि वो उस प्रॉपर्टी को खरीदे। शिया लॉ में ये कहा गया है कि ये राइट तभी आपका आएगा जब सिर्फ और सिर्फ दो को शेयरर होंगे, अगर दो से ज़्यादा होते हैं तो ये भी राइट एक्सरसाइज नहीं होता। और शिया लॉ सिर्फ और सिर्फ राइट ऑफ को शेयरर ही करता है as a right of preemption, मतलब कि शफ़ी शारिक ही जो है इसमें शिया लॉ में रिकॉग्नाइज है। उसके बाद आता है शफ़ी खालिद, मतलब कि आप अगर के पास ये राइट है, आप ये राइट एक्सरसाइज कर रहे हैं जो राइट होता है इजमेंट्री राइट, मतलब आप किसी रास्ते से जा रहे होते हैं या कोई वाटर यूज़ कर रहे हैं तो यहाँ पे उस एरिया में जो भी प्रॉपर्टी होगी अगर उसकी सेल हो रही है तो आप जो है ये राइट क्लेम कर सकते हैं, राइट ऑफ Pre-Emption अपना। और तीसरा होता है शफ़ी जार, मतलब कि आपके आस पड़ोस की अगर प्रॉपर्टी सेल हो रही है तो यहाँ पर जो है आपकी अगर प्रॉपर्टी वहाँ पर है, मतलब आपका घर है या आपकी ज़मीन है, तो आपके आसपास की जो ज़मीन की प्रॉपर्टी सेल हो रही है उसमें आपका जो है वो राइट आता है कि आपको पहले प्रेफरेंशियल राइट दिया जाए, आपको पहले प्रॉपर्टी सेल की जाएगी, या फिर अगर प्रॉपर्टी सेल हो जाती है तो आपका राइट आता है कि आप उस प्रॉपर्टी की रीपर्चेस कर सकते हैं। अब बात करते हैं constitutionality of right of preemption की। क्या कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है हमारा राइट ऑफ Pre-Emption या नहीं है? तो जैसा कि हमने बताया कि तीन तरीके के लोग होते हैं वो राइट ऑफ Pre-Emption क्लेम कर सकते हैं, शफ़ी शारिक, शफ़ी खालिद और शफ़ी ज़ार। तो जो पहले दो हैं मतलब को शेयरर वाले और जो जो दूसरे होते हैं honour of servient and dominant heritage वाले, तो यहाँ पे जो है उनका राइट के ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि वो राइट जो है Pre-Emption का रखते हैं, उनसे कोई लेना देना नहीं। लेकिन जो तीसरा राइट है राइट ऑफ नेबर वाला, उसमें सुप्रीम कोर्ट ने अपना डिसीजन दिया जिसको दो फेज में देखा जा सकता है, एक फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट से पहले और एक फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट के बाद। अब फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट से पहले राइट ऑफ प्रॉपर्टी हमारा फंडामेंटल राइट था, तो इस वजह से सुप्रीम कोर्ट ने भाऊ राम वर्सेस बैजनाथ सिंह के केस में ये हेल्ड किया कि अगर इस तरीके का कोई रिस्ट्रिक्शन लगाया जाता है कि आप अपने पड़ोसी को ही प्रॉपर्टी बेचोगे या फिर किसी को आप प्रॉपर्टी बेच देते हो तो वहाँ पे आपका पड़ोसी जो है उसको रीपर्चेज कर सकता है, तो ये एक तरह से रिस्ट्रिक्शन होगा right to disposal of property का, और एक पब्लिक इंटरेस्ट में भी ये सही नहीं है। और इस तरीके का रिस्ट्रिक्शन अगर हम लगाते हैं तो वो रीजनेबल नहीं माना जाएगा। साथ ही साथ सोसाइटी को हम डिवाइड नहीं कर सकते कि वो कास्ट या रिलीजन के बेसिस पे जो है प्रॉपर्टी का सेल या परचेज करे, क्योंकि वो प्रोहिबिटेड है under article 15 of the constitution of India. लेकिन क्या हुआ कि फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट के बाद राइट ऑफ प्रॉपर्टी को हटा दिया गया और उसको एज ए कॉन्स्टिट्यूशनल राइट बना दिया गया अंडर आर्टिकल 300 ए। लेकिन जब यहाँ पे सवाल उठा कि क्या जो है अब जब राइट ऑफ प्रॉपर्टी हमारा फंडामेंटल राइट नहीं है तो क्या जो कस्टमरी रूल है विसनेज वाला, Pre-Emption राइट वाला, क्या वो जो है दिया जा सकता है on the basis of caste and religion, और क्या वो अगेन प्रोहिबिट करता है under article 15 of the constitution of India और नॉट। तो यहाँ पे अगेन सुप्रीम कोर्ट का एक जजमेंट आया केस में जिसका नाम था रज्जाक भगवान वर्सेस इब्राहिम हाजी मोहम्मद हुसैन। इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने राइट ऑफ Pre-Emption जो कि on the basis of vicinage था, मतलब कि नेबरहुड पे था, उसको कहा कि ये वॉइड है और अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, जिसमें यहाँ पे एक इंसान था, एक भाई था, उसने अपनी दो बहन की प्रॉपर्टी जो कि ऑलरेडी डिवाइड हो चुकी थी उन्होंने जो प्रॉपर्टी किसी स्ट्रेंजर को सेल की थी उसको रीपर्चेज करने के लिए अपना प्रिएम्पशन राइट मांगा on the basis of vicinage, on the basis of neighbourhood. तो यहाँ पर जो है सुप्रीम कोर्ट ने इसको मना कर दिया, इसको डिसमिस कर दिया और कहा कि ये जो है आप राइट क्लेम नहीं कर सकते क्योंकि ये जो राइट है आपका वो वॉइड है और अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। सो, यहाँ पे अब एक सवाल आता है कि राइट ऑफ प्रिएम्पशन कब कब एक्सरसाइज किया जा सकता है। तो राइट ऑफ प्रिएम्पशन सिर्फ और सिर्फ सेल के केस में ही एक्सरसाइज किया जा सकता है, उसके अलावा जो अदर केसेस हैं उसमें राइट ऑफ प्रिएम्पशन के एक्सरसाइज नहीं होता है। जैसे कि गिफ्ट के केस में जहाँ पे कंसिडरेशन नहीं होता है, सदके के केस में जहाँ पे कंसिडरेशन नहीं होता है, वक्फ के केस में, इनहेरिटेंस के केस में, बिक्वेस्ट के केस में, इन सारे केस में जो है वो राइट ऑफ प्रिएम्पशन जो है एक्सरसाइज नहीं किया जा सकता। इसके अलावा अगर लीज में, मॉर्गेज में या कंडीशनल सेल में इसमें कंसिडरेशन दिया गया है लेकिन फिर भी जो है इस केस में जो है राइट ऑफ प्रिएम्पशन एक्सरसाइज नहीं किया जा सकता। सो स्टूडेंट्स, ये थी आज की हमारी वीडियो। आई होप इस टॉपिक से रिलेटेड सारे कंसेप्ट आपको क्लियर हो गए होंगे। फिर भी कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, हम आपके डाउट को क्लियर करने की पूरी कोशिश करेंगे। मिलते हैं इसी इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye and keep reading.